और अब बात करते हैं इंदौर की, जहां के पलासिया इलाके में बदमाशों ने एक पेट्रोल पंप पर चोरी की वारदात को अंजाम दिया। चोर यहां खिड़की के रास्ते घुसे और लाखों रुपए की नकदी लेकर फरार हो गए। मामले में शनिवार को पुलिस पहुंची और सी सी टी वी फुटेज खंगाल रही है, जहां दो चोर वारदात को अंजाम देते हुए दिखाई दे रहे हैं। टी आई संजय सिंह बैस के मुताबिक घटना बड़वानी प्लाजा स्थित मुल्तान पंप की है, जहां अजीत सिंह बैस की शिकायत पर अज्ञात चोरों के खिलाफ केस दर्ज कराया गया है। आरोपियों ने मुल्तान रिफिल जंक्शन के पेट्रोल पंप में घुसकर वारदात को अंजाम दिया। बातचीत में अजीत सिंह ने बताया कि वो पेट्रोल पंप के पास कमरे में सो रहे थे। रात करीब साढ़े तीन बजे से चार बजे के बीच यहां दो चोर आए, जिन्होंने खिड़की में लगे शीशे निकाल दिए और अंदर घुस गए। बिष्ट के मुताबिक आरोपियों ने करीब गल्ले में रखे दो लाख रुपयों की राशि और इलेक्ट्रॉनिक आइटम पर हाथ साफ किए। आपको बता दें कि छावनी में कुछ दिन पहले ही वारदात हुई थी, जहां इंदौर के संयोगतागंज इलाके में भी कुछ दिन पहले एक बदमाश ने पेट्रोल पंप से करीब तीन लाख रुपयों की राशि चुराई थी, जिसके भी सी सी टी वी फुटेज आने के बाद पुलिस ने मामले में एक ही दिन में आजाद नगर से चोर को ढूंढ निकाला था। वहीं पलासिया पुलिस के मुताबिक आरोपियों के फुटेज निकाले जा रहे हैं। जल्द ही पूरी चोरी की वारदात से पर्दा उठ जाएगा। Bureau report, Virat twenty four news.
मामला इस प्रकार से है कि पेट्रोल पंप में जो काम करने वाले हैं उनने बाकी गल्ला तो उठा लिया था, आखिरी का जो बचता गल्ला तो वो रखा हुआ था उसमें, और ये वहाँ पर बंद करके और बगल में जाके सो गए थे। और पेट्रोल पंप का जो लड़का, मालिक का लड़का है, वो भी सोया हुआ था और वहाँ पर चाबी रखी हुई थी। तो एक आ, मतलब एक अज्ञात लड़का आता है और वो चाबी को उठाकर और वहाँ पर ताला खोलता है और हाथ डाल के जो है गले से पैसा निकाल लेता है और चला जाता है।